जारखंडी जोहार मैं सुनिमा कुमारी पतिया जामटोली गुमला की रहने वाली हूँ और मैं तमिलाडू में काम कर रही थी जहां मुझे काफी परेशानी हो रही थी तथा 12 घंटा काम करना पड़ता था हमारे पिरिये मानिय मुख्या मंतरी सिरी हेमन सुरंकी की जी के परियासों से हमारे जारखंड राजिया में कपड़ा उद्योग बढ़ रहा है और हमें रोजगार मिला मैं अभी अर्बिन कंपणी में काम करती हूँ हम सुनिल लिंडा राची जीला कर प्रखण नामकों से ही साल 2018 में मरवाडी कोलेज राची से हम ग्रेजुएशन कर ली और आज हम अर्बन डिजाइन प्राइबेट लिमिटेड जे पाचा में इस्थित्हव हूँआ हम पैकिंग इंचार्ज के रूप में काम करी ला पिर ये मानिय मुख्या मंत्री सिरी हेमन स्वरेग जी को और आप सभी को जारखंडी जोहार मैं सुनिमा कुमारी पत्या जामतोली गुमला की राने वाली हूं और मैं तमिलाडू में काम कर रही थी जहां मुझे काफी परेशानी हो रही थी तथा 12 घंटा काम करना पड़ता था हमारे पिरिये मानिय मुख्या मंत्री सिरी हेमन स्वरेग की जी के परियासों से हमारे जारखंड राजिय में कपड़ा उद्योग बढ़ रहा है और हमें रोजगार मिला मैं अभी अर्विन कमपणी में काम करती हूँ और हमारे पिरिये मुख्या मंत्री हेमन स्वरेग जी को हार्दिक अभी नंदन और धनियावात करती हूँ अब हमारे जैसे बहने हमारे जारखंड राजिय में काम करती है अब उन्हें दूसरे राजिय में काम के लिए जाने की जरुरत नहीं है मैं पूना तहे दिल से हमारे मुख्या मंत्री स्री हेमन स्वरेग जी को धनियावात करती हूँ बहुत धन्यवाद सुनिमा कुमारी अपने अनुभों हमारे बीच रखने के लिए और अब मैं आमतित करूंगी अब रिन डिजाइन से सुनील लिंडा आदर निये मुख्या मंत्री स्री हेमन स्वरेग जी और हियाँ पर आवल हमर सब भाई भाई बहिन मन के हमर जोहार आईज कर इस दिन ले सबके हम सुबकामनाय देविला और इस गौरव साली दिन में हमके मंच में आपन सब बोले ले और सर मिललाव इकर ले हम सबके सुक्रिया आदा करीला हम सुनिल लिंडा राची जीला कर प्रखण नामकों से ही साल दोहजार अठारा में मरवाडी कोलेज राची से हम ग्रेजुएशन कर ली और आज हम अर्बन डिजाइन प्राइबेट लिमिटेड जे पाचा में इस्थिथाव हुआ हम पैकिंग इंचार्ज के रूप में काम करीला सरपथम हम मानिये मुख्यमंत्री जी कर सहनू भूती और सकारात्मक कदम के लिए धन्यावाद देवे चाहीला जेकर चलते आज हमके और हमर जैसन हजारों भाई बहिन मन के अपन घर जार्खन में रोजगार उपलब करा लाए एक समय रहो जब हमर घर कर आर्तिक इस्तिती ठीक नहीं रहो पढ़ाय भी खतम हो जाय रहो और घर में बाप एकले कमाया वाला रहो जेकर से जेकर चलते घर कर रहन सहन सही नहीं रहो और घर में भी घर वाला मन से सुनेक बढ़त रहो कुछ काम केर ले केर ले और हम इदिर उदिर घुमेक में मस्त रहत रहो फिर गाव अलामन भी हमके और सब घर अलामन के बोलत रहा है कि इकर बेटा से नहीं रहबा उगुमेक फिरेक में रहूला कोई काम धंदा नहीं करूला तो एक दिर हमके बहुत सोचली हमके ठीक नहीं लागत रहो और हम घर में बीना बताए एमदाबाद भाइक गिलिया हो और हुआ हमके पता नहीं रहो कि जार्खन छोड़ के दूसरा जगा गेले कितना दिक्कत होता हो खायक पीयक कर कब आतिरीक पैसा नहीं मिलत रहो कोई तबियत भी खराब होजात रहो तो कोई देखे वला नहीं फिर हमके बहुत घर कर चिंता सतात रहो फिर अख़बार करमाधियम से पता चलो हमिंकर यहां जारखन में जब इतने सारे कमपेनियां हमिंकर स्री मानिये मुख्यमंत्री जी जब इताई ब्यवस्ता करवाथ हो तो हम कहें बाहर में काम करवाओ फिर हम उवाँ से आपन जारखन आएगे लियाओ और अर्बन डिजन प्रावेट लिमिटेड कमपनी जे पांचा बुंडू में हौँ हुआ आज ये पैकिंग इंचार्ज काम कर रहा थी हौँ और जे आदमी पहले गाउं घर कर बोलत रहा है उकर बेटा से ना राबे ना रा जैसन की हमिन के पता हो हम मानिये मुख्या मंत्री जी से एक निवेदन कर रिला कि जारखन में और इसन टेक्स्टाल कमपनी के ज्यादा से ज्यादा लाने कर क्रिपा करवाए जेकर से हमिन कर जारखन कर जेते भी अभी भाई बहिन मने बेरोजगार है उमन के रोजगार मिल सके और हमिकर जारखन पूरी तरह से बेरोजगारी मुख्त होए सके जैसे कि हम इनके पता हो आईज मानिये मुख्या मंत्री जी स्री हेमन सोरें जी आई हजार भाई बहिन मन के निउक्ति पत्र देवाला है आयो वाला समय में इप अड़ाई हजार से पच्चिस हजार भाई भाहिनमन के निप्ति पत्र देबाए क्या कारिफ करू सर आपका अलफाज भी कम पड़ जाएंगे आपकी उपलब्दी बताने लगा तो सुबा से साम हो जाएंगे एतये बोलके हम अपन वानी के अंद करिला जय हिन जय भारत जय जारखन सबके चुहार बहुत बहुत धनिवाद आपका